खबर 365 नूज आपकी खबर आप तक 365 दिन आपके साथ सनिवार की सुभा बक्तियारपूर में घोस बरी गंगा घाट पर स्नान करने गए कुछ लोगों की नजर जब अधूरे अवस्था में बालो के अंदर गड़े पर एक सव पर पड़ी तो लोग देख कर हैरान रह गये हैं और आनन फानन में इसकी सुचना बक्तियारपूर पुलीस को दी जिसके बाद पुलीस ने घटना स्थल पर पहुँच शव का शिनाक्स्त किया तो पता चला कि चार दिन पुरू से गायप महिला इशापूर महनार वैशाली जीला निवासी उमेश साव की पुत्री एवं बक्तियारपूर के नया टोला निवासी गन्य शाव के पतनी 24 वर्सिये रीतू की है जिससे पुलीस ने अपने कबजे में लेना चाहा लेकिन घटना से आक्रोसित परीजन एवं ग्रामिनों ने शव को पुलीस के कबजे से लेकर शव के साथ आरोपी की गिरिपतारी की मांग को लेकर सड़क पर बैठ गये और एनेच 106 को जाम किया पुलीस द्वारा काफी समझाने के बाद भी जब आक्रोसित नहीं माने तो पुलीस ने बल प्रयोक कर शव को कबजे में लेकर अंत्य परिक्छन हेतू बाढ़ अनुमंडल ये अस्पताल भेजा है इस दौरान करीब 4 घंटे सुभा करीब 9 बजे से 2 पहर एक बजे तक सड़क जाम रही खबर 365 नियूज के लिए बक्तियारपूर से विकाश कुमार की रिपोर्ट उसका जरी पिर खोल नहीं किया और मिला ते रहा कोई फोन नहीं सुझब भी चैनल मैं कोई जिसका मां बता रहे तीन बजे भाग गई है भी मैं दिल्ली से आए इकीस तारीक को डेट बोडी कहां मिला है यह बंगा किनार के पास घरा हुआ था